कर्मचारियों की रिटायरमेंट एज अठावन से 60 वर्ष करने के लिए गठित की गई वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु की अध्यक्षता में कमेटी पर इनेलो ने सवाल उठाए हैं। इस समय मेरे साथ हैं इनेलो के प्रदेश प्रवक्ता प्रवीण आत्रे। इनसे जानते हैं कि वो क्यों सवाल उठा रहे हैं। जी आत्रे जी।
देखिए, जिस तरह से मुख्यमंत्री जी ने एक कमेटी का गठन किया, उस कमेटी में तीन मंत्री और एक सरकार के अधिकारी, चार सदस्य थे। सरकार के लगभग हर निर्णय को अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं वो प्रदेश की जनता के साथ मजाक है। कमेटी के चार सदस्य होते हैं, जिसमें से एक मंत्री किसी भी बैठक में शामिल ही नहीं होते। मतलब सीधा सीधा मतलब यह है कि सरकार के मंत्रियों में आपसी तालमेल का अभाव है। अगर मुख्यमंत्री जी कमेटी का गठन कर रहे थे तो कम से कम ये देख लेते कि जिन भी मेंबर्स को वो कमेटी में ले रहे हैं, क्या वो सभी मेंबर्स का आपसी तालमेल ठीक है, क्या वो कमेटी की बैठकें सही ढंग से होंगी, क्या उनमें होने वाला निर्णय सबका सर्वसम्मत निर्णय होगा। यहाँ पे स्पष्ट रूप से नजर आ रहा है कि चार में से एक मेंबर अगर मीटिंग में नहीं आते तो कहीं ना कहीं कमेटी का जो निर्णय है वो सर्वसम्मत नहीं है। दूसरी चीज, लास्ट मीटिंग में जिस तरह से कैप्टन अभिमन्यु ने प्रेस में आके ब्रीफ किया कि कुछ सिलेक्टिव कर्मचारियों की एज बढ़ाने की वो सिफारिश कर रहे हैं, ये भी कर्मचारियों के साथ भेदभाव है। आप पिक एंड चूज कैसे कर सकते हैं? आपके लिए प्रदेश के सभी कर्मचारी एक समान होने चाहिए, कोई भी सरकार का निर्णय हो सबके लिए बराबर होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं सरकार कर्मचारियों को भी बांटने की कोशिश कर रही है इस कमेटी की सिफारिशों के थ्रू।
ये थे मेरे साथ इनेलो के प्रदेश प्रवक्ता प्रवीण आत्रे। इनका कहना है कि वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु की अध्यक्षता में की गई गठित कमेटी में वरिष्ठ मंत्री का ना पहुंचना कहीं ना कहीं कमेटी पर सवाल खड़े करता है। इसलिए मुख्यमंत्री को चाहिए था अगर एक मंत्री उस कमेटी में नहीं आ रहा तो इस पर पुनर्विचार करना चाहिए था। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।